हेलो गाइज, हेलो मैं ब्यूटिफुल सोल फेमली, वेलकम टो इंट्यूटिव टेरोट 1111, कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सब ठीक होंगे, पॉजिटिव होंगे, अपनी लाइफ में अच्छा-चा कर रहे होंगे, और मेरी धेर सारी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, सो आज की जो रीडिंग है, सबसे पहले तो सौरी, क्योंकि आज की रीडिंग आपको थोड़ा लेट मिल सकती है, दोनों चैनल पर आज मेरी रीडिंग जो हैं, वो लेट जाएंगी, फर्स्ट वाले चैनल पर भी, इस पर भी क्योंकि मैं बिजी थी, कहीं पर गई भी थी, क्यों रात से लेकर मैंरे मिरी माइन में No Contact, No Contact, No Contact, No Contact चल रहा है, हलाकि मैं No Contact के रीडिंग इसकिनी शायद नहीं करती हूं, लेकिन No Contact situation में आपके पार्टनर के current energies current feelings क्या है शायद किसी को जानने की जरूरत है मेभी तो मैं reading कर रही हूँ आज no context situation पर आपके partner वाओ nine of pentacles आपको बहुत miss कर रहे हैं by the way उनकी energies में आप इस वक्त शामिल हो या यू कहलो कि मेरी रग रग में तुम शामिल हो ऐसा कोई song है क्या पैसे मैंने आप songs भी रखे हैं वो ही वाले हैं लेकिन रखे हैं कुछ और भी channel करूँगी कुछ और songs मुझे बताओ मतलब comment में बता दिया करो मैं ये song भी रखो थोड़ा सा मुझे idea हो जाए इतने songs मुझे नहीं आते और messages भी देखेंगे आपको कुछ कहना चाहते हैं message देना चाहते हैं ठीके now let's start our reading बिल्कुल positive रहना है no context situation की reading है positive रहो negative energies मत देना देखो अगर आप negative energies देखो एक चीज़ और बता दू क्योंकि ये journal reading है so take what resonates and leave the rest see यहाँ पर देखो death है courage जो situation खतम हो चुकी है no context situation है please courage अपने अंदर courage विल्ड अप करो तो तभी no context situation का rule होता है detachment ठीके अब देखो अपनी energies को देना बंद करो और positive रहो अगर आप यही सोचते रहोगे मुझे इतने सारे comments आते हैं ये तो fake है ये तो हो नहीं सकता ऐसा हो नहीं सकता इतने हो गया वो हो गया अरे भई fake है वो नहीं सकता ये नहीं वो नहीं तो फिर देख क्यूं रहोगे बताओ देखा नम जब जिस चीज़ पर belief नहीं वो होगा भी नहीं आप जिस तरह से आप सोचोगे जिस वही energies आप अपनी release करोगे और वही चीज़ आप अपनी life में attract करोगे और वही होगा negative energy release करते जाओगे तो negative ही मिलेगा positive की तो उमीद नहीं रखो फिर चले जी देखते हैं कि आपके partner इस वक्त क्या feel कर रहे है no context situation में आपके partner की क्या energies हैं वो तो बहुत कुछ सोच रहे हैं बहुत कुछ कहना भी चाहते हैं शायद बहुत जादा ठीके let's see क्या energies आती है तो आपके जाएट कर लीचे देखो courage दुबारा वोई courage ही आया है कि जब मैंने shuffle किया था तब ही मैंने आपको courage दिखाया था purpose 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 okay I know what I am here to do sorry health और no context situation में क्या situation and scenarios है मेरे वर के partner की मेरे वर के person की क्या feelings है क्या situations है यहाँ पर freedom की energy है freedom, health, purpose, courage क्या है नो context situation में इस person की feelings इस universe हमें guide कर देजिए surrender यहाँ पर bottom में है abundance सो इनको हम clarify करते हैं मुझे ऐसा फील हो रहा है कि इस no context situation में फाइनली आपके जो partner है जो person है surrender करने के mode में आ चुके हैं कुछ freedom उनको मिली है या उनोंने feel करी है और इस वक्त आपके जो person है या तो उनकी health issues चल रहे हैं या तो उनकी family में किसी न किसी के health issues चल रहे हैं उनकी mother हैं उनके father हैं sister है brother हैं जो भी हैं लेकिन किसी न किसी का कोई health issue चलता वा दिखाई दे रहा है वो उस वक्त जरा उस तरफ भी जरा उनका ध्यान है और अगर किसी के partner ने किसी के person ने आपको जान भूच कर no context situation में डाला आपसे दूर भागे आपको धोका दिया है तब ही ठीक है कुछ देखो यह है यह है कुछ लोग no context में इसलिए भी डालते हैं क्योंकि जान भूच कर वो इस तरह करते हैं ठीक है या ब्लॉक कर देंगे आपको hurt किया है इनोंने तो ऐसा लगता है जैसे अब वो अपना कार्मा भुगत रहे हैं या किसी की सूरत में या तो घर में कोई कोई ऐसा इनका हाथ सा हुआ है I don't know I am so sorry अगर ऐसा कोच हुआ है मुझे नहीं पता मुझे जो चैनल दो रहा है वो मैं बता रही है या तो health issues इनके अपने सही नहीं है या घर में किसी के सही नहीं है let's see इनको clarify करते है why this courage is here यहाँ पर courage की energy क्यों है why this courage is here courage की energy क्यों है यहाँ पर thank you so much death oh my god यहाँ पर है night of swords तो यह person अपने अंदर अगर इनोंने आपके साथ कुछ बुरा किया जान बूच कर आपको इनोंने no contact zone में डाला आपको इनोंने ब्लॉक कर दिया या आपके साथ बहुत ही toxicity अगर यह कोई toxic relationship था तब तो देखने की कुछ जरूरत ही नहीं है क्योंकि अगर एक बंदा आपकी लाइफ में toxicity पैदा कर रहा है तो यार उसके साथ deal करने का मतलब ही क्या बनता है या उसके बारे में no contact situation को देखने का मतलब ही क्या बनता है लेकिन जो लोग toxicity में नहीं थे या जिनके person ने उनको you know no contact situation में डाला ब्लॉक कर दिया या toxic नहीं थे आपके साथ लेकिन बस उनका अपने मसले मसाइल थे अगर उस वजह से उन्होंने कुछ किया था आपके साथ bad behavior गलत behavior रखा या आपको कोई closure नहीं दिया आपके साथ लड़ाई करी या जो भी किया ब्लॉक कर दिया ठीके लेकिन आपको पता है कि ऐसा वो था नहीं या ऐसा वो है नहीं उसकी energies ऐसी नहीं है मैं मुझे पता है या आपको जायर सी बते अपने अंदर वो courage build up कर रहा है कि यार नई शुरुआत night of swords या नई शुरुआत या पिर आपसे बात करना चाते है कुछ लोगों के लिए ये face to face आकर मिलना भी चाते हैं but they don't know कि आपका reaction क्या होगा इनके अंदर अभी तक वो शायद courage मुझे लगता है अभी तक भी इस person के अंदर वो courage build up नहीं हुआ कि या आपसे आकर खुल कर बात कर सके या मिल सके ठीके तो ऐसा लगता है जैसे कि अभी भी इस person को with this death energy अभी भी इस person को transform होने की जरूरत है और अभी भी इस person के अंदर हिम्मट की जरूरत है अभी भी ये stand लेने के लाइक नहीं लग दिख रहा है दो कि ये सोच रहा है आपसे बात करने के लिए बिलकुल ये सोच रहे हैं आपसे बात करने के लिए लेकिन अभी भी इस बंदे में हिम्मत नहीं है चीजों को solve कर ने की यह आप दोनों के बीच रिष्टे के बीच कनेक्शन के बीच जो भी था यहाँ पर देखो कुईन आफ वेंड्स की इनरजी है और यहाँ पर डैविल की इनरजी है यहाँ पर टेवलिच इनरजी है तो ने आपर अपनी जो लाइफ का जो पर्पस था उस से हट चुके थे आपनी फैमिली से हट चुके थे या गलत राहों में जा चुके थे जब आप इनकी जिनदगी में आये with this queen of vans जब आप इनकी life में आये जब आप इनकी जिनदगी में आये आपने इनको समझाया सिखाया ब्छया बहिए life का एक goal होता है goal set करो life का एक purpose होता है आपने भले इस person को बोला नहीं हो लेकिन आपके actions में आपके अंदर इस परसन ने वो चीज देखी, वो टटोली, आपने न, आप बहुत ज़ादा अपने परपस को ढून कर, अपने गोल्स पर काम करने वाले, अपने पर वर्क करने वाले, काफी ज़ादा प्रेक्टिकल, बहुती शान, बहुती खुबसूरत, बहुती हैंसम, ठी जो भी हैं, यह हैंसम, लेकिन आपकी इनर्जी बहुत अच्छी है, अगर आप फीमेल हैं तब भी, आप बहुत अट्रेक्टिव हो, बहुत ज़ादा, ठीके, so beautiful you are, और आप अच्छा, beautiful और अट्रेक्टिव होने के साथ-साथ, आप बहुत ज़ादा, you know, beauty with brain, आप बहुत knowledge होए आपको, और कोई नो fans की energy है, fiery energy है, कहीं न कहीं इस person ने आपसे बहुत सबक भी सीखा है, इस person ने अपने addiction से बाहर निकला है, यह person आपकी वजह से, यह भी यहाँ पर clearly है, और यह person इस वक्त, अगर चलो, इस no context situation में, यह जो person है ना, अपने उस कुछ जो addictions हैं, जो भी इनके थे, यह जो भी इनके मसले मसाइल थे, यह उस person जो है ना, उस चीज से भी बाहर निकल के आ रहे हैं, और दूसरी चीज में यह भी दिखाई दे रही है, कि आपको लेकर यह बहुत जादा attraction फील कर रहे हैं, coin of wands, missing energy बहुत जादा है, तो, इस person को यह भी दिक है, इस बंदे ने मुझे life का purpose सिखा दिया, क्या जिंदगी का मेरा मकसद है, और चीज सिखा दिया में, पहले अंधेरों में था, इस बंदी ने यह बंदे ने मुझे रोशनी में लेकर आया है, तो, एक अजीब सी attraction इस person को आपकी तरफ हो रही है, physical attraction भी इस person को हो रही है, आपकी तरफ बाइदवे, यह बहुत जादा attracted हैं आपसे, और अगर आपको इस no context situation में कोई energies आ रही है न, आप बलकुल खुश हो, कोई problem नहीं है, लेकिन आप अचानक से emotional हो गए हो, यह अचानक से आपको sexual attraction हो रही है, अपने person के प्रती, तो यह आपकी energy नहीं है, यह इस आपको वो energies अपनी भेज रहे हैं, यह आपकी energies नहीं है, यह उनकी energies हैं, ठीके, आप अपनी तरफ से बलकुल सही हो, move on हो चुके हो, लेकिन फिर अचानक से बहुत जादा disappointed हो जाते हो, या बहुत परिशान हो जाते हो, या बहुत overthinking करते हो, रोना आता है, वो आपकी energies नह हैं, आप तो आगे बढ़ रहे हो, और बढ़ना चाहिए भी, क्योंकि no contact जो होता है ना, उसका सबसे पहला rule ही है, detachment, खुद को detach कर दो, उनके पीछे, अपनी energies देना बन कर दो, देखो, अब आप बोलो कि मैं मैं तो detach हूँ, मैं तो detach हूँ, मैं तो आगे बढ़ रहे कहीं न कहीं इस person के पास है, energies देना बंद कर दो, energies को वापस ले लो, अपना power back वापस करो, अपना power अपने पास रखो, अपनी energy उदर से हटा लो, जब आपकी energy वहाँ से हटे गी, तभी तो उस person को realization होगा कि ये no contact situation से बाहर निकलना है, ऐसे नहीं होगा, self love करो, self love, खुद खुद की value को, value को you know, अपनी empress mode में आओ, why this health क्यों यहाँ पर health का issue किसलिए है, health क्यों है यहाँ पर physical, physically कोई issue है, health क्यों है यहाँ, why this health is here, okay, so यहाँ पर the moon की energy and the star की energy है, तो यह person को कोई health issue रहे हो, यहाँ इनकी family में किसी को अगर health issue रहे हो, तो कुछ ऐसा है कि इस person ने आपको बताया नहीं है, इनोंने आपसे यह चीज़ छुपाई है, ठीके, यहाँ हो सकता है कि आपसे यह बंदा इतना emotionally connected हो गया, यहाँ पर भी अगर आप देखो, यहाँ कि दो हैं, मुझे यह पता नहीं क्यों ying and yang वाला दिख रहा है, देखो white and आप दोनों के बीच, मुझे ऐसा लग रहा है जिस differences है, especially in this deck, आप दोनों के बीच कुछ differences है, कास culture का issue है, मैं भी mother issues है, मदर की health ठीक नहीं है, वो अप्रूव नहीं करेंगी और यह बात इनोंने आप से चुपाई है, यह एमोशनली आपके साथ connected है, और इनों ने अपनी आपकी बात अपनी mother से या father से नहीं की, क्योंकि उनका health issue है, उनकी health ठीक नहीं है, ऐसी लिए आप दोनों के भी बहुत जादर differences है, देखो, कितना differences है, यह देखो, ying and yang वाली energy है, मैं भी आप energy है, यह रिष्टा जो है, इसमें balance की जरूरत है, यह रिष्टा जो है, इसमें hopes की जरूरत है, यह रिष्टा जो है, इसमें manifestations की जरूरत है, मैं भी यह person आपको manifest कर रहे हैं, emotionally आपके साथ connect होने की कोशिश कर रहे हैं, अब, पहले नहीं, अब कर रहे हैं, जब आप दोनों पा रहा है लेकिन यहां पर कोई इशू लग रहा है मुझे यह health issues किसी के तो हैं और वो वहां पर stuck है बंदा वो बंदा stuck है और दुआ कर रहा है कि काच कोई रस्ता निकल आए क्योंकि यह नहीं बता सकते ना इन्होंने चुपाई वी यह बातें अभी क्योंकि उनकी health ठीक नहीं है समझो आप इस बात को अगर यह बता देंगे तो मसला खराब हो जाएगा बड़ा मसला खराब हो जाएगा यह नहीं चाहते इन पर कोई ब्लेम लगे कि इनकी वज़ा से घर में किसी की तवित खराब हुई है इसलिए ऐसा लगदा जैसे अपने emotions को बंदा अपने अंदर ही छुपा छुपा के चल रहा है और मैं भी अपने गुसे को फरस्ट्रेशन को किसी और चीज में निकाल रहा है मतलब जैसे डैविल की इनर्जी है तो हो सकता है कि यह बंदा अपने जो लाइफ का गोल था या लाइफ का परपस उससे भी हट रहा है और अलकोहल वगेरा का यूस कर रहा है अगर यह मेल है तो यह मतलब अपने ही अंदर जैते बहुत सारे एमोशन हैं येकिन वह अपने अंदर दबा के बैठावाया अब बता नहीं सकता बताएगा तो मसले खड़े होंगे या Freedom, Three of Swords तो यहाँ पर Freedom को Three of Swords ने क्लियरिफेक किया यहाँ पर क्लियर हो चुकी यह बात के आप दोनों के भी थर्ड पाटी है यह परसन इस वक्त आइसोलेशन में है हर्मिट की इनर्जी है तो यह परसन इस वक्त आपसे कांटेक्ट करेंगी भी नहीं यह भी बता कि ना mode में है और ना ही उस position power या condition में है क्योंकि third party यहां पर still third party यहां पर मौझूद है अब यह third party क्या है मुझे नहीं पता I don't care मुझे नहीं पता कि हर किसी के case में अलग-अलग third party होगी ठीक है अगर family है या mother issues है या कोई भी issues है financial issues है या इनके अपने addictions हैं कुछ भी है friends है यह third party से बाहर निकलना चाते है freedom यह freedom चाते हैं खुल कर सांस लेना चाते है अपनी feelings को जाहर करना इनको यह भी लगता है कि यह सब कुछ कर रहे है ठीक है यह third party के लिए सब कुछ कर रहे है देखो hermit की energy है यह person पता है यह person अपनी soul search पर निकला हुआ है अपने आपको खोज रहा है यह बंदा आपके मिलने के बाद आपसे मिलने से पहले यह होता था कि यह person सब की help कर रहा है the high priestess की energy है सब को दे रहा है सब के लिए काम कर रहा है seven of pentacles मतलब महनत यह कर रहा है फल दूसरे खा रहे है ठीके सब को दे रहा है ठीके जारी बाते family है या जो भी है करना पड़ता है सब कर रहे है लेकिन इनके बारे में कोई नहीं सोच रहा तो अब आपके मिलने के बाद ऐसा लगता है अपने इस person को इनका soul search करवाया है आपने इस person को कहीं न कहीं वो चीज़ सिखाई है समझाई है कि अपने लिए भी तो कुछ करो तुम तो अपनी महबद को अपने प्यार तक को नहीं अपना पा रहे हो सिर्फ इन लोगों के लिए इन करे जा रहे हो जोड़ा टाइम लेंगे वाय इस surrender is here वाय इस surrender is here दो है याँपर कार्ड फोर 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 आप जादा देख रहे हो के 11 11 11 11 11 बी 1 1 1 1 1 मतलब 4 बनता है तो आप 11 11 देख रहे हो तो इसका मतलब आप त्वीन ज़नी में ही हो पर पेज ओफ कप्स की नर्जी है, तो ये परसन आपको ओफर तो देना चाते हैं, ठीके, आपसे बात भी करना चाते हैं, आपके सामने सरेंडर करने के लिए, फोर ओफ कप्स लेकिन, लेकिन इस परसन को लगता है, तो ये बहुत ज़ादा ओवर्थिंग कर रहा है, फोर आप इनको अब reject कर दो और आप third party के बारे में बहुत सारे सवाल खड़े करोगे, आप इनसे बहुत सारे सवाल पूछने वाले हो, या जब इस तरह से ये offer लेकर आएंगे आपके पास, तो आप इनसे बहुत सारे सवाल करने वाले हो, third party के बारे में, क्यों चले गए थे, क्य यह सोच रहे हैं कि क्या third party आपको अपनाएगी, क्या third party के साथ आप रह पाओगे, बहुत सारी चीज़ें इस बंदे के माइड में चल, overthinking बहुत जादा चल रही है, ठीक है, या अगर इस person ने आपको कभी ठुकराया था, आपकी offers को ठुकराया था, let's say, तो अब ये person आपके सामने surrender रणना चाते हैं, या फिर divine के सामने ये बंदा surrender कर चुका है, अब ये help ले रहा है divine से, आप से नहीं, आपके बारे में नहीं सोच रहा, मतलब help ले रहा है divine से, remember hermit की energy थी, अपनी soul search पर निकला वाए बंदा, उपर वाले से help ले रहा है, कोई रस्ता निकला है, मैं surrender कर चुका हूँ, अब आप ही कुछ करो, यहाँ पर abundance की energy क्यों है, ये किसके लिए energy आई है abundance, abundance की energy क्यों है, why is this abundance, thank you so much, वाओ, six of pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn, तो या तो आपके साथ ये person, partnership करना चाहते हैं, में भी आपको कोई business offer दें, कि मेरे साथ business करो, मेरे साथ काम करो, ठीके, abundance आएगा इनकी वज़ा से आपकी life में, और या तो आपको कोई offer देना चाहता है, ये आपके लिए especially message है, ये, ace of pentacles है, तो आपको ये भी कहा जा रहा है, कि ये जो no context situation आपके पीछ में बनी वी है, please इसमें खुद पर focus करो, अपने बारे में सोचो, अपने बारे में अपने उपर focus करो, और आप कर भी रहे हो, कहीं न कहीं वो तो है, ठीक आप कर रहे हो, बेशक आप कर रहे हो, लेकिन, शायद अभी भी कुछ जरूरत है, क्योंकि धेर सारा abundance आपकी लाइफ में आ रहा है, इसको claim करना energy को, ये abundance की energy अगर bottom में है न, तो इसका मतलब कि ये abundance आपके पास आ रहा है, इक्वल, गिविन टेक या ये person करना चाहते हैं, आपके साथ धेर सारा abundance आ रहा है, या तो कोई financially आपकी कोई help हो रही है, तो इस abundance को अपनी life में claim करने के लिए comment में जरूर लिखना, abundance, ठीके, जरूर लिखना ये, देख रहे हो, पैसे को दिखाता है, तो आपके पास पैसा आने वाला है, आपकी जिन्दगी change होने वाली है, बाइदवे, कुछ तो यहाँ पर change हो रहा है, मेभी इस person की वज़ा से हो, मेभी इस no contact ने आपको abandon कर दिया है, मेभी आपको समझा दिया है, सिखा दिया है, आगे कैसे बढ़ने, खुद पर ध्यान कैसे करना है, अब आपका ध्यान इन से हट कर अपनी तरफ आ चुका है, तो अब क्या है, जब हम अपनी energies देना बन कर देते हैं, अपनी energies खुद पर सर्फ करते हैं, खुद को पहचानते हैं, तो क्या होता है, फिर यही करश में होते हैं, इसी तरह के फिर हमें abundance आते हैं लाइफ में, equal give and take इसी को कहते हैं, आप खुद को पहचान रहे हो, लेट सी इस परसन का कोई next move होगा अपकी तरफ और फिर इनके messages भी देखेंगे, कोई next move है, यहाँ पर high priestess ही गिर है, देखो जड़ा, सोर्स पहले यह करते हैं, ठीक है, six of swords, wheel of fortune, ठीक है, यह देखो, wheel of fortune, कार्ड नज़र आ रहे हैं आपको, अब नज़र आएंगे, ठीक है, wheel of fortune, six of swords, लीब्रा जमने है, curious, टॉरस की placement, कैप्रिकॉन की placement, कैंसर की placement, बहुत जादे strongly दिख रही है मुझे, यहाँ पर है high priestess, and यहाँ पर है hermit, अब मैं आपको बता हूँ, क्या है इनका next move, bottom energy है, two of swords, यह बंदा जब आपके पास आएगा, no context situation, पक्का, यहाँ पर surety है, उन लोगों के लिए जिनका connection toxicity में नहीं था, टॉक्सिक नहीं था, आपको पता है कि मेरा person मेरे साथ loyal है, मेरा person किसी मजबूरी के तहती मुझे से दूर है, ठीक है, उन लोगों के लिए बता रही हूँ मैं, खामखा किसी का wait मत करना, अगर आपको पता है कि मेरा person बहुत टॉक्सिक है, या वो दुबारा drama create करेगा, या है ही वो ऐसा, तब तो आपको किसी का wait करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी six months से जादा तो मैं किसी को wait करने के लिए बोलती भी नहीं हूँ, खुद पर focus करो, आगे बढ़ो, ठीक है, four of friends, oh my god, 11-11 आ चुका है याँपर, yes, आप confused थे ना, तो ये देखो confusion दूर होगी, 11-11, soul contract है, आप दोनों का soulmate हो, या फिर twin journey से गुजर रहे हो, अभी मैं बात बता हूँ, आपको इनका next action, yes, इनका next action है, बट कब है, ये नहीं पता, यहाँपर divine timing का बहुत बड़ा खेल है आप दोनों के बीच, अभी कितना time लेंगे, वो divine को पता, उपर वाले को पता, क्योंकि यहाँपर high priestess की energy है, जब high priestess की energy आजाती है, तो इसका मतलब है कि उसको बहतर पता है, हमें नहीं पता, हम नहीं यहाँपर reveal कर सकते, यानि divine आपको अभी बदाना नहीं चाते, यह चीज़ छुपी भी है, लेकिन जबी भी होगी unexpected होगी, और divine timing पर होगी, wheel of fortune जरूर होगी, यह cycle है, आप दोनों के भी जो complete होगा, यहाँपर भी sun है, यहाँपर भी moon है, यह देखो, sun, moon, तो maybe full moon पर हो, या फिर divine timing है यहाँ, wheel of fortune, यह cycle है, आप दोनों के भी जो complete करना पड़ेगा, उसके बाद ही यह person आपके साथ contact करेंगे, क्योंकि यह बंदा confused है, इस वक्त यह बंदा बहुत confused है, हर्मिट की energy में, हर्मिट वैसे भी देरी को दिखाता है, हर्मिट का मतलब होता है, कि बंदा soul search पर निकला हुआ है, अपने आपको खोज रहे है, अपने रिष्टे को खोज रहे है, समझ रहे है, आपको समझ रहे है, दुनिया को समझ रहे है, प्यार को समझ रहे है, रिष्टों को समझ रहे है, अब वो वाली बातें जो आपने कभी इस परसन से बोली थी और इस परसन ने कभी मानी नहीं थी आपकी वो बातें अब वो बातें इसके सामने आ रही है अब आपकी बातें इसको सची लग रही है यार वो बुल्कुल सही बोलती थी या सही बोलता था अब इस person को समझ आ रहा है कि मेरा तुमारे सवय तो कोई ही नहीं, तुम तो बिल्कुल सही बोलती थी या तुम तो बिल्कुल सही बोल जोते पर मैं ही तुमारी बात समझता नहीं था, तुम तो high priestess थे, आप जो हो ना आप वाक़ी बहुत intuitive हो, आप high priestess हो, आप हो सकता है mentor, और आपने mentor का, guru का काम किया इस person की life में, इस person को change किया है आपने, इस person की addictions को खतम किया है आपने, आप दोनों का ये जो commitment है, मैं commitment बोल रही हूं, I don't know क्यों बोल रही हूं, पर हाँ यहाँ पर है, equal give and take है commitment है, जो भी है ये person की वापसी है, लेकिन divine timing पर है, अगर यहाँ third party है, तो वो भी divine timing पर ही आपकी life से जाएगी, ये भी person divine timing पर ही, अब ये divine timing जो है, आप पर भी depend करता है, आपको अपनी value को पहचानना है, soul search ये आपके लिए भी है, अपने आपको abundance, यानि अपने पैसे पर अपने आप पर work करो, ये तो no contact का rule है, ठीक है, so let's see, कुछ कहन कुछ मैसेज देना चाते हैं, ठीक है, यहां पर बहुत सारे में आपके सामने निकाल लेते हूं, ठीक है, कुछ कहना चाते हैं, ओ, बहुत सारे आ गए हैं, ठीक है, चलो देख लेते हैं क्योंकि यह बहुत कुछ कहना चाहते हैं यह बात तो मैंने पहले ही बोली थी प्लीज डोंट बी एंग्री विथ मी तो आप से कह रहे हैं कि मुझसे गुसा मत हो यूनियन वाउ तो इन्हें तो अभी से ही लग रहा है कि आप दोनों यूनियन में हो आप साथ हो या ना हो फिर भी आपको साथ ही फील करते ही है जो बोलेंगे ही आपको बिल्कुल स्टाट अगें दुबारा करेंगे ही आपसे नहीं शुरुआत तो बहुत जल्दी इनका टेक्स मेसेज आ सकता है तो यहाँ पर मून की इनरजी थी तो या तो आप इनको द्रीम में देख रहे हो या यह आपको देख रहे हैं आप बहुत दादर मैनिफेस्ट कर रहे हो इनको में भी आपसे बात करना चाहता है यह बंदा दो बर कंफर्म हो गया यहाँ पर I am sorry sorry भी कर रहे हैं क्योंकि इनों ने आपके साथ बाहराल गलत किया distance is going to have a tough time यह distance जो आप दोनों के बीच है काफी tough इनके लिए हो इनके लिए भी आसान नहीं है this is my fault तो यह कहना चाहरे है कि यह मेरी गलती है मेरा fault is में just need a sign तो कोई ना कोई sign यह मांग रहे है universe से ताकि यह आप से बात कर सके या family से are you ready तो यह आप से पूछ रहे हैं कि आप ready हो gifts and dates तो यह आपको gifts जबी भी आएंगे आप से अगर face to face मिलने के लिए अगर आप कहीं पर मिले हो या आपको उसी जगा पर बुलाएंगे या मिलो गे face to face आपके लिए कोई ना कोई gifts वगेरा dates, मिठाई, sweets वगेरा कुछ लेकर आएंगे या फिर आपको देते थे यह आपको मिठाई पसंदे क्या sweets पसंदे आपको chocolate पसंदे आपको gifts पसंदे आपको देखते हैं आपको कोई song देना चाहते है अरे ये दो आ गए चलो तीन आ गए आज song तीनों ही ले लेते हैं कुछ कहना चाहते हैं बहुत कुछ कहना चाहरा है ये बंदा ये बातून ही बहुत थे हैं क्या बहुत बोलते हैं लेकिन अभी इनका चुप रहना आपको पसंद नहीं आ रहा, बॉलते बहुत थे न, तेरे होके रहेंगे, छीक है, होके रहेंगे, हमने थोड़ी मना किया है, तो यहाँ पर है जी, नीले नीले अंबर पे, जान्द जब आए, यहाँ पर है सानु इक पल चैन आए, सजना ते यह सौंग तो बहुत ही ब्यूडिफुल है, एक और देख लेते हैं, एक और, पता नहीं, दिल कर रहा है, कुछ और भी सौंग्स लिखूंगी, तू जो मिल लिया, ठीक है, तू यही थी आपकी आज की रीडिंग, मैं मिलूँगी आथ नेक्स रीडिंग मैं, थैंक यह सो मच फर वचिंग, बबाई, लव यौल,